और आप स्राइब के नाम पे तो जानवी कुर्बान है तो हमने सोचा कि हम इस की कुछ पसंदों की वज़े से हम आपस में जो लड़ाई कर रहे हैं यह आप देख रहे हैं हमना सामना मीडिया वीडियो को शेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप देख जरू क कंपेइनिंग के तहट आज यहां पर फारुखाई स्कूल में ब्रेट डोनेशन के में रखा लिया और हमारे साथ में मौदूद है इस स्कूल की पिंस्टिबल मौतरमा पात्मा खान साहिबा आई हम उंचे बात करते हैं पात्मा खान साहिबा यह जिस तरह से आज पारुख कर रहे थे इस साल जो मीटिंग होई थी कुछ चेंजिस लाना चाहिए और कुछ बैतर करना चाहिए और जेशने इद मिलाजन नवी के मौके पर और आप सब्सक्राइब के नाम से यह बहुत ही एहम अकसद है और जो लोगों की जान के लिए बचाने के लिए बहुत एहम है तो यह सोचकर और आप सब्सक्राइब के नाम पर जान भी कुर्बान है तो हमने सोचा कि हम इसके लिए क्यों ना आगे बढ़े और फिर हमारे चैर्मेन मिस्टर इफंक विबंडी वाला साब की परमिशन से उन्होंने भी बहुत ही घर्म जोशी से इसका यह कि नहीं नहीं तरीके से उन्होंने इसमें अपना लोग दान किया और हम इसके लिए इंशाला और भी कोशिश करते रहेंगे कि आगे भी हम इस ऐसे प्रफेटर रॉल मौके पर इस मुहीं के तहट जो काम हमसे बन सके और जो हमारे कौम के लिए हमारे लोग के लिए बैधर हो उस भी हमें काम्यावी बिए अल्ला हमारे इस जजबे को कुबूल करे और जिन्होंने विए उनके भी कुबूल करे उनको इसका अजरता करें जैसे कि आप यहाँ पर माशाला एक जो इस पूल के लिए उनके सीरत सबके लिए तो बहसे देक पिंसिपल के इस स्कूल में जो तर्वा और ठालेबात सिरत run उजागर करने के लिए आप की उझायम है या आपके क्पे कुछ ख़़शर से ही हमारे फसेमबली होती नबी बच्चों को दुआ कि सिखाए और बच्छों ने माशालाद 20 से 25 से चोटे बच्छे और बड़े बच्छों ने माशालाद 50 से जाद है याद किए और हमारे नोटीस बोड पर आप देखेंगे तो आप सब्सक्राइब की हादीसे महाँ पर हमेशा मौजूद है जो जो मौका होता है उसके साथ से हम पर अदिसे लगा रहे हैं जोस्तों आज की स्कूल अत्या कैम में हमारे साथ मौझूद है इस स्कूल की मौलमा मौतर्मा फारजान चाहिज साहिबा जो के बहुत ही फाल जिम्मेदार शक्सियत है इस पूर मुमेंट की हमने दिखा कि प्छले बरस भी उन्होंने इसे अलेकूम जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रभी उल अवल का मुबारक महिना है और इस मुबारक महिने में हम सभी ने कोशिश की है कि अपने तहीं हम कोई ना कोई अच्छा सा फरीजा अन्जाम दे उसी सिलसिले में हमने ब्लड डोनेशन कैम का इनिकात किया फारुखा पूल में हमारे चैर्मेन इर्फान विवंडी वाला सर हमारी प्रिंसिपल फातिमा खान मैडम की इजाज़त से और आज का ये ड्राइव आज की मुहिम बहुत ही ज़्यादा काम्याब हुई अब्लाइब इस मुहिम में कुछ वालदें के लावा इलाके के लोग और सबसे ज़्यादा एहम किरदार जो अदा किया यहां के जो कॉर्परेटर हैं हारुन खान उनके बेटे मजहर खान ने बहुत ही एहम रोल अदा किया उस बच्चे ने ताफी लोगों को जाकर बुलाकर लेकर आए समझा के क्योंकि हमारे यहां मुसल्मानों में चायद यह एक गलत पहिमी है कि खुनकातिया नहीं देना चाहिए तो मैं आप तमाम लोगों से यह अपील करूंगी कि खुन जब हम ले सकते हैं बिमारी पर तो हम दे क्यों नहीं सकते हैं तो आप सबसे इलते जाएं मेरी कि अगली बार जब भी इस तरह की कोई मुहिम हो तो आप जरूर हिस्सा ले हारुन खान के बेटे मजहर खान के लावा आहत खान के बेटे सैफ खान भी आये थे उन्होंने भी हिस्सा लिया पिर हमारे वतन के दूसरे लोग मिलिन भाउ तो इन सब के साथ की वज़े से इन सब की महनत की वज़े से इन सब की महबतों की वज़े से हमारा ये जो मिशन था ये अलहम दलिल्ला काम्याब हुआ इस महिम में सभी ने सभी समाज के लोगों ने सलिया ना हिंदू ना मुस्लमान सभी इनसानित के नाम पर लिए बिल्कुल इसमें एक खास बात जो है ये मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी के खून का अतिया देने वालों में अपने यूपी बरादरी के गहर मुस्लिम की बात नहीं है और आपकी तालिमात जो है आप सलियल्लाओ अले सलम की तालिमात का भी जिक्र किया तो यह हमारे लिए बहुत ही फखर की बात है कि हमारे हिंदूस्तान में वाकई हम सभी हिंदूस्तानी है हमने किसी ने भी जात बेद भाव कोई फरक नहीं रखा तो जैसे शुरुआ की वहां से भी आपको कुछ इसके लिए कुछ कहा गया या कुछ का इत्माम करने की बात कही गई जी यूसुफ अबराहनी भाई जो है उनके पोर कमेटी में ये डिसाइड हुआ फिर बाद में हम मैं और हमारी प्रिंस्पल फात्मा मैडम हम लोग गए थे वहां प इस लेकर बच्चे जो है रास्ते पर खड़े थे और अपने तमाम ब्रादराने वतन को ये मैसेज दे रहे थे कि हमारे जो प्रॉफिट हैं उन्होंने हमें क्या तालिम दी हैं और हम क्या कर रहे हैं इस बैनर कले में एक पैगाम और देना चाहूंगी कि कर जो रभी लाव बारा रभी लावल का जश्न मनाने वाले हैं तो तमाम लोगों से ये अपीले के बराए महरबानी जश्न मनाएं दरूश शरीफ पड़े खामोश साइलेंट जो हमारे नभी का पागाम था वो लोगों तक पहुंचा हैं जश्न में नाज गाना डीजे ये हमारा मजब नहीं हैं या हमारे मजब की तालीम नहीं है तो बराए करम इस साल और आने वाले सालों में भी ये तालीम आम करें हमारा मजब सुकून और अमन का मजब है हमारा मजब बिल्कुल शोर अगुल और हुलर का मजब नहीं है लोगों को परेशान करने का मजब नहीं है लोगों को सुक हमारे यहां पे कुल 43 लोगों ने फुन कातिया दिया और एक इनसान का जो ब्लड लिया गया है वो तीन लोगों को दिया जा सकता है तो इस तरह कुल 46 लोगों की जान हम बचा सकते हैं और यह हमारा पहला कदम था इस जमरे में इंशाललह आइंदा साल अगर यह रहा या उस दर्मिआन भी कभी मौका रहा तो हमें उम्मिद है कि इन्शाललह यह हमारा सही पैगाम लोगों तक जाएगा और एक सौ की बजाए एक हजार तक हम कोशिश करेंगे कि ये मुहिम के तहत हम लोगों को फैस पहुंचा सके इस मौके वो वरिमत जानते हुए एक सवाल में करना चाहूँगा कि आज मुल्क में कुछ शर्पसंद अनासी जिस तरह से आप से लोसों में खिलाब इसलाम के खिलाब जहर हुखल रहे हैं और मुल्क के मौक को खराब कर रहे हैं बहसे एक मौल्लिमा के एक मुस्लमान के आप क्या कहने चाहिए आपके क्या जजबा है आईसे लोग क्या जवाब देने चाहिए बहसियत मौल्लिमा बहसियत टीचर मेरा एक ही पैगाम है हमारे पूरे ब्रादराने वतन को कि कुछ शर पसंदों की वज़े से हम आपस में जो लड़ाई कर रहे हैं यह बिल्कुल गलत है आप और हम सब एक ही हैं और हमेशा हम एक ही रहेंगे बस शैतान जिस तरह जो कहते हैं ना बशर बशर याने इंसान बशर याने इंसान शर यानी शैतान तो बशर के साथ शैतान लगा हुआ है तो हम कोशिश करें कि वो शैतान हम से दूर रहे और हम आपस में मिल जुल कर रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया आमना सब्सक्राइब बहुत शुक्रिया केमेरा पजन शाहन पर टेल के साला पजन का सजिन जाहन, जाहन मारक बाला आफोड़ा श्यक्रीज़